वंदे मातरम साथियों। साथियों, आज 30 नवंबर स्वदेशी दिवस के दिन मैं आप सभी को चाहता था कि कुछ संदेश मैं दूँ, कुछ बात मैं बताऊँ, क्योंकि पिछले कुछ दिनों में मुझे कुछ चीज़ें ऐसी महसूस हुई जो मुझे लगता है कि बतानी चाहिए आप सभी को। आ, मुझे लगता है कि अभी स्वदेशी दिवस या कोई भी दिवस हम जब मनाते हैं, जैसे हिंदी दिवस हुआ, स्वदेशी दिवस हुआ, राजीव भाई की पुण्यतिथि और जन्म दिवस जो अंग्रेज़ी कैलेंडर के अनुसार 30 नवंबर को पड़ता है, तो ये हालाँकि अंग्रेज़ी कैलेंडर के हिसाब से काम करने का हमारा मन नहीं होता, लेकिन ये बड़ा संजोग था कि उनकी जी दोनों जो विषय हैं उनके जीवन, जन्म का और मृत्यु का, कि एक ही दिन हुआ, तो हमें एक अवसर होता है कि उस दिन हम दोनों के के बहाने इस स्वदेशी दिवस को हम मनाएँ। तो इस कारण से मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमें बाकी जैसे चीज़ों का हाल हो गया है, स्वदेशी दिवस के दिन हम स्वदेशी की बरसी ना मनाएँ, केवल एक दिन मनाकर उसको जो है हम ठंडे बस्ते में ना डाल दें, जैसे हमने बाकी विषयों के साथ कर दिया है, जैसे सरकारी तंत्र में भी जैसे हिंदी दिवस हुआ और भी कई महिला दिवस हुआ, इन सब। तो ये मुझे लगता है केवल उस दिन मनाकर बाकी दिन उसके विषय पर कोई बात नहीं करना चाहता, काम नहीं करना चाहता। मैं ऐसा नहीं कह रहा कि कोई काम नहीं कर रहा, लेकिन इस विषय का महत्व क्या है। राजीव भाई के जाने के बाद बहुत सारे लोग के लिए केवल ये विषय है कि राजीव भाई की मृत्यु कैसे हुई। बहुत सारे लोगों के लिए विषय ये है कि उनके विचारों की मृत्यु ना होने पाए, बहुत सारे लोग इसके पीछे लगे हुए हैं। तो मैं कहता हूँ हर कोई अपना अपना मोर्चा संभाले हुए है, क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग ये चाहते हैं कि वो जिस विषय पे काम कर रहे हैं, अगर बाकी दूसरा व्यक्ति उस विषय पे काम नहीं कर रहा तो वो उनका साथ नहीं दे रहा। तो मैं ये कहता हूँ कि स्वदेशी में और राजीव भाई के विचार इतने इतने समग्र रूप से उसमें कई सारे विषय शामिल थे, जिसके कारण हमें ये लगता है कि एक व्यक्ति के बस की एक काम नहीं होगा, हज़ारों लोग, लाखों लोगों को अलग-अलग विषयों पर लगना पड़ेगा, तब कहीं जाके स्वदेशी की और भारतीयता की जो बात करना चाहते थे, क्योंकि राजीव भाई जो करना चाहते थे वो काम पूरा हो पाएगा। दूसरी बात यह है कि राजीव भाई का काम अधूरा नहीं है, ये हमारे देश का काम है। इसको राजीव भाई ने एक स्तर तक ले जाकर हम तक पहुंचा दिया, हमारे, हमारे चित्त मानस में हमें उसे पहुंचा दिया। उसके बाद हमें इस काम में को आगे लग कर करना है। तो ये राजीव भाई का काम नहीं है, राजीव भाई ने जो क्रांतिकारी का काम है उसी काम को आगे बढ़ाया था, जिस काम को हमें अब आगे बढ़ाना है। तो आप सबसे एक निवेदन है जो मैं करना चाहता हूँ कि राजीव भाई की मृत्यु कैसे हुई या उनका ये कैसे हुआ, उस पर जो लोग काम करना चाहते हैं अवश्य करें। लेकिन बहुत सारे लोग मुझे फ़ोन करके बोलते हैं कि आप भी इस विषय पे करिए, तो मैं उनके विचारों की मृत्यु नहीं होने देना चाहता, क्योंकि उनकी मृत्यु से बड़ा आघात ये होगा कि हम उनके विचारों को जो है वो मर जाने दें, क्योंकि हम लोगों ने इस पर ठीक से काम नहीं किया।
कार्यक्रम आयोजन तक जहाँ की बात है, जो मैंने शीर्षक दिया इसका कि केवल कार्यक्रम तक आयोजन तक सीमित ना कर दें हम इसको। बहुत लोग हमें बोलते हैं कि वीरेंद्र भाई आपने कोई कार्यक्रम नहीं कराया। मैं कहा हम कार्यक्रम अलग तरीके से करा चुके हैं। अभी हमारे ऋषिकेश में जो चार पाँच दिन का कैंप था, ये उसी कार्यक्रम का एक हिस्सा था। आवश्यक नहीं कि वो तीस नवंबर को ही हो। हम देश भर में साल भर कार्यक्रम कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करते हैं, कहीं जाते हैं, व्याख्यान करते हैं, वो उसी उसी स्वदेशी दिवस का ही एक हिस्सा है। हम उस दिन कोई कार्यक्रम करें या ना करें, तो मैं और जो कार्यक्रम होते हैं उनमें सम्मिलित होने की प्रयास मैं करता हूँ। तो ऐसा हमें करना चाहिए कि देश साल भर कार्यक्रम जो है वो स्वदेशी दिवस के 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 नाम पर होने चाहिए, स्वदेशी दिवस की तरह या उस विचार को आगे बढ़ाने के लिए होने चाहिए। क्योंकि इसका मूल उद्देश्य ये है कि हम लोग जो आने वाली पीढ़ियाँ हैं उन पीढ़ियों के लिए काम करें, उनको बेहतर बनाने के लिए प्रयास करें, जो हमारा हमेशा प्रयास रहता है। तो इसमें अभी एक मुझे एक विषय जो मैं बताना चाहता था कि अभी दो तीन दिन पहले मुझे कॉल आया जयपुर से, दो भाई थे, उनकी आयु बहुत पंद्रह सोलह साल की आयु थी। तो हमारे आयु के अनुसार तो अभी हमें वो बच्चे लगते हैं अब, लेकिन वो उन उन दो भाइयों के अंदर बड़ी गज़ब की देशभक्ति का मैंने एक संचार देखा। और उन्होंने मुझे कॉल इसलिए किया क्योंकि वो चाहते थे कि ये जो षड्यंत्र हो रहे हैं, वर्ल्ड न्यू वर्ल्ड ऑर्डर हुआ या और भी तरह के जो षड्यंत्र है, इन षड्यंत्रों के बारे में उन्होंने खूब जानकारी इकट्ठा कर ली है। वो नौवीं दसवीं में पढ़ते हैं वो बच्चे, और बहुत मुझे उनसे बात करके अच्छा लगा। लेकिन मुझे एक दुख हुआ जो मैंने उनके साथ भी साझा किया कि आप लोगों, क्योंकि उन लोगों के मन में पढ़ाई के लिए अपनी जो शिक्षा उनको मिलनी है, भले वो अंग्रेज़ी में कॉलेज शिक्षा हो, लेकिन उसके जिसके दम पर समाज में अपना कोई स्थान बनाकर वो ज्ञान ग्रहण करके, भाषा का ज्ञान प्राप्त करके वो जो कुछ बेहतर कर सकते थे, उससे उनका मन हट चुका है। माता पिता के प्रति भी उनका ये है कि आ, उन, उनका या बहुत सारे युवाओं की जो मैं बात कर रहा हूँ, मैं केवल उन युवाओं के लिए बात नहीं कर रहा हूँ कि माता पिता को भी वो चाहते हैं उनके लिए कुछ करें, लेकिन उनको समझ में नहीं आ रहा क्या करें, क्योंकि इन्फॉर्मेशन जो क्योंकि वो जो ये सब साथी हैं हमारे, देवेंद्र बलारा हुए, चाहे और भी लोग हुए, ये सब जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की जानकारियाँ दे रहे हैं इनको इतनी ज़्यादा, हर दिन न्यू वर्ल्ड ऑर्डर या फिर जो नया और भी जो षड्यंत्रों के बारे में जानकारी दे रहे हैं, उनका जो अभी एक बुद्धि है उसको प्रोसेस करने की ताकत नहीं दे रहे वो। तो मैं ये इस इस, इस संदेश के द्वारा, इस वीडियो के द्वारा मैं यही कहना चाहता हूँ कि जब मैंने उनको समझाया, उन युवाओं को मैं उदाहरण दिए दूँ, मैंने उनको समझाया कि आप लोग क्या जब कोई मान लीजिए कोई राजनीतिक विकल्प कोई खड़ा कर रहा है या कोई आप बड़ा संगठन खड़ा कर रहा है जो देश के लिए कुछ बड़ा काम कर पाएगा, आप लोग उसमें अपनी भूमिका क्या देखते हो? आप लोग उसमें अपनी भूमिका क्या पीछे नारे लगाने वाले, जिंदाबाद, मुर्दाबाद करने वाले के रूप में देखते हो? या जब वो नेतृत्व जिसके पीछे आप चल रहे हो, जब वो नेतृत्व मान लीजिए किसी कारण से वो नहीं, नेतृत्व ख़त्म हो जाता है या कमज़ोर पड़ जाता है तो उस नेतृत्व की जगह लेने के योग्य आपको बनना है। तो जगह की स्थान लेने के योग्य तभी बन पाओगे जब आपका अध्ययन, आपकी शिक्षा, आपके जो स्वाध्याय है, वो ऐसा होगा कि जब आपको वो स्थान लेने का समय आए तो आप स्थान ले पाए। ना कि कोई किसी और का वेट करे कि जब वो उस स्थान को लेगा तो हम उसके पीछे जिंदाबाद, मुर्दाबाद करने लगेंगे। तो ये जो हमें प्यादा बनना है या हम सबको एक लीड करने योग्य अपनी क्षमता अनुसार यदि हम बहुत अच्छे से हम सहयोग करने योग्य सहयोगी बन सकते हैं, कार्यकर्ता बन सकते हैं, अपनी क्षमता पहचान कर हमको ये करना पड़ेगा। क्योंकि अगर हमने ये नहीं किया तो हम लोग ऐसे काम में फंस जाएँगे जिसमें हमें डिप्रेशन और ये सब स्ट्रेस में हम फंसने वाले हैं, क्योंकि जितने भी युवा हैं उन सबको जो इन्फॉर्मेशन का ओवरलोड हो गया है उसको प्रोसेस करके उसका करना क्या है ये समझ में नहीं आ रहा। अंत में एक ही चीज़ होती है, शादी नहीं करेंगे, नौकरी नहीं करेंगे, पढ़ाई से मन हट गया है क्योंकि मैं कॉलेज शिक्षा है और माता पिता के प्रति ज़िम्मेदारी का एहसास तो है, लेकिन हम चाहते हैं कि देश बड़ा होता है माता पिता से। तो ये जो भाव आ गया है, मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि आप लोग आज जो सामाजिक व्यवस्था हो गई है, उस सामाजिक व्यवस्था में ये गलती से भी, गलती से भी ये इस भ्रम में मत रहिएगा कि आ लोग जो हैं वो आप यदि आपके परिवार भूखा मर रहा होगा तो लोग आपके परिवार को सहयोग कर देंगे, या आपने अपने आप को बलिदान कर दिया, शहीद कर दिया तो लोग जो है आपको, आपके परिवार को जो है वो आ, सर आँखों पर उठा लेंगे। ये जो क्रांतिकारियों के परिवार भी आज भूखों मर, क्रांतिकारियों के परिवार भी आज भूखे मर रहे हैं और वैसे ही आज का सब व्यवस्था तो और ख़राब हो चुकी है। तो उसमें आप लोग समझ जाइए कि लोग आपको कभी भी, यदि आप योग्य नहीं हो, आपके पास आने जाने का खर्चा नहीं है, तो लोग कुछ दिन तो कर देंगे हेल्प, जीवन भर नहीं। तो हम लोग यदि इस भ्रम में हैं कि हम लोग अपने परिवार को बलिदान करके या अपने कर्तव्य को पूरा ना करते, अपनी शिक्षा को, शिक्षा का मतलब मैं ये नंबर या डिग्री लेने की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। शिक्षा का मतलब है इसमें स्वाध्याय भी है, लोग आपका सम्मान करें। जैसे कि बहुत लोगों आपने देखा होगा कि जब वो आईआईटी से हो जाते हैं या इंजीनियर हो जाते हैं तब नाम के आगे वो लगाते हैं, तो जिससे उनको लगे कि उनका रुतबा जो है समाज में ज़्यादा उनकी उसका सम्मान हो। तो ये जो डॉक्टर हुए चाहे कोई भी हुए, तो जब तक आप अपने नाम के आगे कुछ ऐसा नहीं लगाते हो तो रुतबा नहीं होता है। या तो आपके ज्ञान इतना बड़ा हो, जैसे राजीव भाई हैं, उन्होंने अपने अपने नाम के आगे उन्होंने नाम के आगे कभी कुछ नहीं लगाया कि मेरे, मैं क्या हूँ, डॉक्टर हूँ, भले चिकित्सा भी करते थे, सब कुछ करते थे, लेकिन कभी भी उन्होंने अपने नाम के आगे ये सब नहीं लगाया क्योंकि उनको आवश्यकता नहीं थी। उनका उनका अपने आप में व्यक्तित्व ऐसा था जिसको किसी डिग्री की आवश्यकता नहीं थी। लेकिन उनको भी आईआईटी का मानकर लोग उनकी बात सुनते हैं, वो डिस्प्यूट करते रहते हैं कि वो आईआईटी से थे नहीं थे, उन्होंने गलत बोला सही बोला। मैं कहता हूँ उन्होंने बहुत सारी चीज़ें, कुछ कुछ चीज़ों को बढ़ा चढ़ा कर भी बोला, कारण था कि जिससे कि लोगों के मन में भारतीयता चली जाए। जब झूठ बोलकर जो सारे जो शक्तियाँ हैं मल्टीनेशनल वाली, षड्यंत्रकारी जो हैं, बहुत सारे झूठ बोलकर हमारे मानस को ख़राब करने में लगे हुए हैं। तो राजीव भाई ने कुछ बातों को थोड़ी अतिशयोक्ति रूप में भी बोलकर कम से कम मेरे जैसे व्यक्ति, जैसे मैं उदाहरण दूँ, तो हमारे मन में भारतीयता को जगह तो दिया कम से कम। तो हम हम छोटे विषयों पे बात करने लग जाते हैं कि उन्होंने ये बात छोड़ी। मैं कहता हूँ अंत में आपको भारतीयता से जोड़ा या नहीं जोड़ा, महत्व का ये है। जिन ताकतों ने दिन रात ये, चाहे ये फिल्म इंडस्ट्री हुई, चाहे ये सब जो आपको भारतीयता से दूर करने में लगे हुए हैं, क्या उस व्यक्ति ने उस अलग को जगाया कि नहीं जलाया? तो इसलिए मैं आपको कहना चाहता हूँ कि आप यदि युवा हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो ये जो ग, उस गलत को ठीक करने के लिए पहले गलत का भी पूरा ज्ञान होना चाहिए हमको। जैसे यदि आप कहते हैं कि ये जो है मैक्स म्यूलर है, इन सबने यदि हमारे उसमें बदलाव कुछ किया तो पहले उन्होंने संस्कृत का अध्ययन किया ना। अब वो ये कहते हैं कि संस्कृत को हमने बर्बाद, जिसको बर्बाद करना है पहले उसका ज्ञान तो पूरा कर लो। तो यदि इन षड्यंत्रकारियों के द्वारा जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, वो चाहे अंग्रेज़ी में है तो अंग्रेज़ी भाषा का ज्ञान के लिए, और भी कई भाषाएँ हों उनमें भी ज्ञान के लिए हमें काम करना है। पवन गुप्ता जी ने ये बताया है कि भाई बहुत सारा ज्ञान तिब्बती भाषा में जो है वो ट्रांसलेट होके पड़ा हुआ है, जिसको दोबारा संस्कृत या हिंदी में ट्रांसलेट करने के योग्य लोग चाहिए, तो वो, वो लोग नहीं मिल रहे हैं। तो ऐसे किसी काम में हमको लगना पड़ेगा यदि हमारी क्षमता है तो। तो आप सब लोग जो युवा हैं, मैं सबसे यही कहना चाहता हूँ कि आप लोग ये जो इन्फॉर्मेशन आजकल षड्यंत्रों की और सबकी जो तरह तरह के सोर्सेज से, स्रोत से मिल रही है, उस इन्फॉर्मेशन को प्रोसेस करने लायक अपना बुद्धि को डेवलप कीजिए पहले। उस इन्फॉर्मेशन का जब आपका मान लीजिए पेट है, उसमें जितनी जगह है उससे ज़्यादा अगर भर लेंगे तो फिर अपच ही होने वाली है, और उस अपच को होने के बाद आप उसकी उल्टी करते फिरोगे। ज्ञान की उल्टी हमने भी शुरू में बहुत की, तो इस ज्ञान की उल्टी को करने लगोगे तो दुनिया भर से लड़ते फिरोगे, और ये नहीं होना है। उस ज्ञान को पचने लायक पचाकर उससे कुछ महत्वपूर्ण, कुछ बढ़िया चीज़ बने और जो कचरा है वो मल के रूप में निकल जाए, ऐसा ही काम करना है जैसे शरीर में हमारे होता है। तो ये विचार रूपी ज्ञान जो आप सुनते हो, जो आप कहते हो, उस विचार रूपी ज्ञान को जब तक आप उसे आत्मसात करके जीवन में अपने त्याग कर कर और अपने आत्मसात नहीं करोगे, तब तक केवल एक कोरी बातें रह जाएंगी और कुछ नहीं।
तो मैं मैं बस आज के दिन यही संदेश देना चाहता हूँ कि राजीव भाई का जो विचार है वो केवल एक दिवस, एक स्वदेशी दिवस पर कार्यक्रम करने के लिए नहीं है। बहुत सारे लोग इस दिन को कार्यक्रम करके अपने व्यक्तिगत जो उनके व्यवस्था है उसको बढ़ाने में प्रयोग करते हैं, उसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि उन लोगों के स्वभाव में, उन लोगों के विवेक में, उन लोगों के जीवन में वो स्वदेशी विचार इतना गहराई से होना चाहिए कि केवल वो उस दिन कार्यक्रम करके उसके बाद उसको भूल ना जाए। क्योंकि मैंने मैंने जो सबसे बड़ी जो मेरी व्यथा है व्यक्तिगत, वो है कि जो आने वाली पीढ़ी है, जिसमें युवा भी आते हैं, जिसमें और आने वाले बच्चे जो हो रहे हैं वो, जो हो चुके हैं वो, जो होने वाले हैं वो, उन सब के प्रति एक ज़िम्मेदारी है कि इनको बेहतर बनाने का प्रयास करना है। ये करके ही रहूँगा ऐसा प्रण भी मैं नहीं लेता, लेकिन मैं जीवन भर इसमें लगा रहूँगा, यही मेरा प्रयास है। उसके लिए जो भी प्रकल्प शुरू करने पड़ेंगे मैं ज़रूर करूँगा। ये मेरा व्यक्तिगत संकल्प मैं स्वदेशी दिवस पे हमेशा आज लेना चाहता हूँ। तो ऐसे संकल्प लेने हैं जिसे हम वर्ष भर निभाएं। ये स्वदेशी दिवस का उद्देश्य यही होना चाहिए कि आज के दिन हम ऐसे संकल्प लें, ऐसे हम अपने मन में निश्चय करें कि हम लोग ऐसा कुछ करेंगे जो हमारे आने वाली पीढ़ियों को बेहतर बनाएगा। तो आज स्वदेशी दिवस के दिन राजीव भाई जिन्होंने मेरे जीवन को बदला, राजीव भाई जिन्होंने मुझ पर ऐसा ऋण चढ़ाया जिसको मैं चाहता, मन से नहीं चाहता कि वो कभी उतरे, क्योंकि उस ऋण को उतारने में मैं जीवन भर लगा रहूँ, क्योंकि ऋण का भाव जब तक नहीं होगा तो वो समाज जो है वो वो बेहतर समाज नहीं होता। जब तक हमारे मन में ऋण का भाव नहीं होगा, किसी भी चीज़ के प्रति हो, तो ऋण का भाव मेरे मन में रखते हुए मैं राजीव भाई को, उन्होंने जो अलग जगाया, मेरे जैसे व्यक्ति को बदला और हज़ारों लोगों को बदला और मुझे ये प्रेरित किया कि इस जीवन को मैं सार्थकता दे पाऊँ अपने जीवन को, मैं उन राजीव भाई को शत शत नमन करते हुए आप सबको मैं शुभकामनाएँ देकर इस संदेश के साथ अपनी वाणी को मैं विराम दूंगा। आप सभी अपने परिवार को स्वस्थ रखिए, आने वाली पीढ़ियों के लिए बेहतर काम करिए और हम चाहते हैं कि गोधूली परिवार जो प्रकल्प मैंने हमने शुरू किया है, उस गोधूली परिवार के माध्यम से हम देश भर में ही काम कर पाएँ।